रिसेंटली Odisha स्टेट के सात प्रोडक्ट्स को GI Tag मिला है। क्या होता है GI Tag? इसे आप मान लो किसी एक लेबल की तरह कि किसी प्रोडक्ट पे आपने एक लेबल चिपका दिया, उसमें उसका नाम या फिर उसका कोई सिग्नेचर लिखा हुआ है। और ये कर क्यों रहे हैं? देखो, दुनिया में कई बार हम देखते हैं कि किसी किसी पर्टिकुलर ज्योग्राफी में ही कोई एक अच्छा प्रोडक्ट बनता है। जैसे दार्जिलिंग की चाय बहुत फेमस है। अब ऐसी चाय आपको दुनिया में कहीं और बनते हुए नहीं मिलेगी, वो दार्जिलिंग की ज्योग्राफी में ही बनती है। लेकिन कई बार लोग क्या करते हैं, अपने अपने फायदे के लिए दार्जिलिंग चाय का नाम लगाकर डुप्लीकेट प्रोडक्ट मार्केट में बेचते हैं। अब इससे कंज्यूमर के ऊपर तो बहुत फ्रॉडुलेंट एक्टिविटी हो रही है और साथ साथ जो लोकल प्रोड्यूसर्स दार्जिलिंग में बैठे हैं उनके साथ भी गलत हो रहा है। तो ये चीजें ना हो, इनके नाम का मिसयूज ना किया जा सके, इसलिए हमने इंट्रोड्यूस किया है GI Tag. अब ये GI Tag स्पेसिफिकली बताता है कि ये प्रोडक्ट बहुत ही यूनिक है, इसका प्लेस ऑफ ओरिजिन क्या है, इसकी स्पेशल कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है। और ये आप जब देते हो तो ये कम से कम आप 10 साल के लिए दे देते हो, तो इसका रजिस्ट्रेशन होता है, 10 साल बाद इसे आपको फिर से रिन्यू करना पड़ सकता है। और ये सारा मैनेजमेंट देखता है department for promotion of industry and internal trade, जो कि आता है ministry of commerce and industry के अंडर। अब यहां पर आप देखो, कोई भी जाकर अपने लिए GI Tag की मांग कर सकता है। जैसे कोई इंडिविजुअल प्रोड्यूसर हो वो भी जा सकता है, या फिर प्रोड्यूसर्स की कोई ऑर्गेनाइजेशन हो, सब लोग जा सकते हैं, उनकी एसोसिएशन मिलके भी जा सकते हैं। या फिर अगर कोई गवर्नमेंट बॉडी है जो उस ज्योग्राफी से रिलेटेड है और उनको उनके प्रोडक्ट के लिए GI Tag चाहिए, तो वो गवर्नमेंट बॉडी भी अप्लाई कर सकती है GI Tag के लिए। जैसे हमने देखा रसगुल्ला को लेकर वेस्ट बंगाल और Odisha ये दोनों मांग कर रहे थे। तो इस तरीके से चीजें चलती है। अब इसके लिए आप जब GI Tag दे रहे हो तो आपके पास कोई लॉ होना चाहिए। तो India में जो लॉ है वो है geographical indications of goods registration and protection act 1999। इसके अंदर स्पेसिफिकली प्रोसीजर मेंशन की है कि कैसे आप रजिस्टर करोगे, कितने साल के लिए प्रोटेक्शन होगा, सारी चीजें मेंशन है। और ये लॉ India ऐसे ही मनमर्जी नहीं लेके आया, ये लॉ लाया गया ताकि इंटरनेशनल स्टैंडर्ड के साथ हम चले। इंटरनेशनली पहले एक अग्रीमेंट हुआ था 1995 में, जिसका नाम है ट्रिप्स अग्रीमेंट, जो कि डब्ल्यूटीओ के अंडर हुआ। ट्रिप्स का मतलब होता है trade agreement on trade related aspects of intellectual property rights. देखो, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी का मतलब होता है जो भी आपने अपने माइंड से क्रिएट किया है। अगर आपने कोई पोएट्री लिखी है, कोई सॉन्ग लिखा है, तो that is that is creation of your mind, तो ये आपकी इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी है। किसी ने अगर कोई इन्वेंशन किया है तो आप उसको पेटेंट देते हो, तो वो इसी के अंडर आता है। तो ये जो ट्रिप्स अग्रीमेंट है इसी में GI का भी मेंशन है। तो क्योंकि हमने भी, India ने भी ऐसा एग्रीमेंट साइन किया था, इसलिए जरूरी था कि ऐसा कोई लॉ हम India में भी पास करें। तो इसलिए हम 1999 में ये लॉ India में लेकर आ गए।
अब इसी लॉ के तहत जो Odisha के सेवन प्रोडक्ट्स हैं उन्हें हमने GI tag दिया है। अब ये कौन से प्रोडक्ट्स हैं हमें बस नाम पता हो, जैसे कि कापड़गंदा शॉल, दूसरा है लांजिया सौरा पेंटिंग, तीसरा है कोरापुट काला जीरा राइस, चौथा और बहुत ही फेमस सिंपलीपाल काई चटनी, ये एंट से बनी चटनी है जो कि ट्राइबल लोग बनाते हैं Odisha में। फिर आपको दिखेगा नयागढ़ कांतेमुंदी ब्रिंजल, फिर है Odisha खजूरी गुड़, और लास्ट है ढेनकनाल मागजी जो कि एक लड्डू है। ये नाम बस पता हो, that's it. This is all about GI. अगर फिर कोई अपडेट किसी रिलेटेड आती है, किसी और प्रोडक्ट को GI tag मिलता है, तो फिर किसी वीडियो में हम जानेंगे। तब तक के लिए thank you so much for watching this video.